हेलो फ्रेंड्स, desitadka channel में आपका स्वागत है। मैं सुधा आपके लिए लेकर आई हूँ crispy corn pakode की रेसिपी। बारिश का मौसम है और ऐसे में गर्मा गर्म चाय के साथ पकौड़ा मिल जाए तो वाह क्या बात है। मैं आज आपको यहाँ बताऊंगी crispy corn pakoda बनाना, जो कि लोनावला स्टाइल है। लोनावला में बहुत ही ज़्यादा फेमस है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और क्रिस्पी होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी अगली रेसिपी। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया उसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए फटाफट बनाते हैं हम crispy corn pakoda। Crispy corn pakoda बनाने के लिए हमें चाहिए दो मीडियम साइज का कॉर्न। हम कॉर्न को कुछ इस तरह से कट करेंगे। पहले उसे दो भागों में बांट लीजिए और फिर उसे साइड से इस तरह से कट कर लीजिए। इस तरह से हम कॉर्न के सारे बीज निकाल लेंगे। यहाँ हमें कॉर्न को उबालना नहीं है, हमें कच्चा ही कॉर्न का इस्तेमाल करना है। तो चलिए हमारे बीज निकल गए हैं। अब हम एक बाउल लेते हैं और उसमें कॉर्न को डालते हैं और उसमें डालते हैं डेढ़ कप बेसन और उसमें डालेंगे आधा कप कॉर्नफ्लोर। और इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। और अब इस पे मिलाएंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा सोडा। और इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई अदरक और हरी मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट अनुसार ले सकते हैं। और हाथों की सहायता से इसे आपको धीरे-धीरे मिक्स करना है।
आपको यहाँ बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। इस तरह से अपने हाथों में पानी को लीजिए और इस तरह से ऐड करिए। धीरे धीरे पानी को ऐड करना है आपको और मिक्स करते जाना है। यहाँ हमें कम पानी का इस्तेमाल करना है, बहुत ज़्यादा गीला बैटर नहीं करना है। देखिए कुछ इस तरह से आप इसको बना लीजिए। अब एक कढ़ाई में तेल गरम कीजिए। जब तेल अच्छी तरह गर्म हो जाए तब हम उसमें हाथों की सहायता से छोटे-छोटे पकौड़े डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए, नहीं तो हमारे पकौड़े क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो हमें इस बात का ध्यान रखना है। अब डालने के बाद इन्हें एक मिनट तक इसी तरह छोड़ दीजिए और फिर उसके बाद इन्हें मीडियम आंच पर धीरे-धीरे पलटकर गोल्डन ब्राउन होने तक तल लीजिए। हमें इन्हें क्रिस्पी होने तक तलना है। इन्हें चारों तरफ से पलटकर अच्छे से क्रिस्पी कर लीजिए। ये देखिए हमारे पकौड़े गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब हम इसे निकाल लेते हैं। वाह, कितने क्रिस्पी बने हैं। तो चलिए इन्हें एक टिश्यू पे निकाल लेते हैं और अब इसे सर्व करते हैं। देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं।
अब आप इन्हें गरम गरम चाय के साथ और धनिया की चटनी के साथ खा सकते हैं। तो फटाफट इन्हें बनाइए और गर्मा गर्म चाय के साथ आनंद लीजिए। तो मुझे यकीन है कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। तो फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।